आप भी अगर किसी भी प्लांट को बड़े बाले टॉप पर चेंज करते हैं तो एक चीज़ का ख्याल रखना आपको मिट्टी पूरा नहीं भरना है थोड़ा गैप रखना है यह जो इंपेशन फ्लावर है उसको अब बड़े बाले पौट पर चेंज करने का टाइम आ चुका हैं क्योंकि इसका फेड़ सादा बड़ नहीं रहा है और इसपर फ्लावर भी बहुत ही कम आता था पहले इसपर बहुत ही जादा फ्लावर आता था अब नहीं आ रहा है यूकि इसका pot के उनुजाई ये पेड बहुत ही बड़ा हो चुका है अभी तो सर्दी का महिना चल रहा है सर्दियों में impression पर बहुत ही ज़ाधा flower होना चाहिए मगर इस पर कम आ रहा है आज हम इसका potting करेंगे बड़े वाले pot पर उसका topic पर ये वीडियो है हलो गाइस आप देख रहे हो green India 2.0 आज का जो topic है ओए impression flower इस वाला flower को हम बड़े वाले pot पर चेंज करेंगे मैंने जो बड़ा वाला 10 इंची का गमली टाइप का pot लिया है ये वाला बहुत ही बड़ा है इदर चारों ले लिया और ये है हमारा नार्शरी का garden soil पहले जो इस पर filter का काम करेंगे शेद नहीं बंद करोगे शेद ज़रूत नहीं है अब दूसरे वाले पर सारे pot पर अच्छे से filter का काम कर दिया अब इस पर क्या दोगे मिट्टी थोड़ा थोड़ा करके इस पर मिट्टी देंगे इसका हाइट मेंटन करने के लिए ठीके इस पर अच्छे से निकल लिया इस पर बहुत ही सारा रूट भी आ चुका है इसलिए बाड नहीं पा रहा था तूटा दिगा था अब इस पर अच्छे से इसे फिक्ष्ट कर देंगे चार ओवर से मिट्टी को फ्रिल कर देंगे इस पर पेड बहुत ही अच्छे से ग्रो होगा इसका रूट बगेरा भी बहुत ही बड़ा बड़ा होगा फ्लावार भी जादा आएगा इसलिए मैंने सोचा इसको बड़े बाले पॉट पर चेंज कर देंगे यह जो इंपेशन फ्लावार है यह विंटर पर ही होता है तरद्यों में इसका फ्लावार बहुत ही अच्छा होता है और इसका पेड भी सर्द्यों में ही तैयार किया जाता है गर्मे में यह होता नहीं है झाल! आप भी अगर किसी भी प्लांट को बड़े बाले टॉप पर चेंज करते हैं तो एक चीज़ता ख्याल रखना आपको मिट्टी पूड़ा नहीं भरना है थोड़ा गैप रखना है क्योंकि इससे आपका जो पानी है ना वो देने पर इस पर स्टोर होता है तो चारो प्लांट अभी तैयार हो चुका है अब इस पर पानी दे देंगे और ऐसा वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो एक लाइक करके इस चैनल को फॉलो कर सकते हो क्योंकि इस चैनल पर टेड़ो के बारे में ऐसा वीडियो आता रहता है आज के लिए इतना ही नमस्कार जैहिंद